हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे types of advertising appeal कि विज्ञापन अपील के कौन कौन से टाइप्स होते हैं। तो मेनली इसके फिफ्टीन टाइप्स होते हैं जिनके अकॉर्डिंग advertisement में अपील की जाती है। Brand, sex, adventure, Bandwagon, fear, humour, rational, less than perfect, gender, music, emotional, plain, social, snob, scarcity. इन सभी को डिटेल में पढ़ने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप advertising management की Playlist देख सकते हैं, जिसमें कि आप advertisement से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो के Playlist का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। social मीडिया के लिंक्स अवेलेबल है, आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। कोई डाउट है तो मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। पहले देखते हैं कि advertising appeal क्या होता है, फिर इन सभी टाइप्स को डिटेल में। तो फर्स्ट है डेफिनेशन। advertising appeal में हम डिफाइन करते हैं कि कौन से स्ट्रेटजी को हम फॉलो कर रहे हैं ताकि हम लोगों का इंटेंशन गैदर कर सकें, क्योंकि वो प्रोडक्ट को परचेस करे या सर्विसेज को। तो उसके लिए advertising appeal में डिफरेंट टाइप के स्ट्रेटजीज़ को फॉलो किया जाता है ताकि लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हो। तो इसमें मेनली हम उन्हीं टाइप्स को पढ़ेंगे कि किस टाइप की स्ट्रेटजीज़ या किस तरीके से हम उनको टारगेट कर सकते हैं। तो बहुत सारे एडवर्टाइज़र कॉमनली इन्फ्लुएंस होते हैं कि कैसी अपील करनी है कस्टमर से, उसको यूज़ करें लोगों के सपोर्ट में। अपील को कस्टमाइज़ किया जा सकता है टारगेट ऑडियंस के अकॉर्डिंग कि उनके इंटरेस्ट कैसा है, उनका प्राइमरी पर्पस कैसा है, तो उसके अकॉर्डिंग हम जो भी सेलर की डिज़ायर है उसके अकॉर्डिंग उसको हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है fifteen type of advertising appeal. तो ये अपील को डिफरेंट कैटेगरी में क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग डिवाइड किया गया है। हम इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं वन बाय वन। तो फर्स्ट आता है brand appeal. Brand appeal किसी भी कस्टमर्स को या लोगों को कि brand के लिए वो कितना कॉन्शियस है, इंडिविजुअल की उसको पर्टिकुलर brand को परचेस करना है। इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव कि वो brand की अपील करे, लोगों को मोटिवेट करे कि वो उसके प्रोडक्ट को ख़रीदे, क्या एक्सीलेंट brand है और उसको यूज़ करके वो कैसे फील करते हैं, क्या डिफरेंट उनको लगता है। फॉर एग्जांपल कि एप्पल, तो लोगों को लगता है कि उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, सॉफ्टवेयर अच्छा है, तो इस तरीके से ये brand अपील करती है। तो brand अपील में कस्टमर्स को पर्टिकुलर brand के लिए आपको बताया जाता है कि आप उसके लिए लॉयल बने और आप उसी brand के प्रोडक्ट खरीदें। फॉर एग्जांपल कोई किसी पर्टिकुलर brand की चीज़ों को यूज़ करता हो तो वो लॉयल होता है कि उसको वही यूज़ करना है। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है sex appeal. Sex appeal mainly product को सेल करने के लिए नहीं बल्कि लोगों का अटेंशन गैदर करने के लिए होती है कि लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट और उस चीज़ को देखें। तो इसमें वो पर्टिकुलर मैसेज को कन्वे करते हैं सिलेक्टेड ग्रुप ऑफ ऑडियंस के लिए। इस अपील में लाइक किसी और चीज़ को प्रमोट किया जाता है। फॉर एग्जांपल एल्कोहल के advertisement में मेन की सेक्स अपील को दिखाया जाता है, जैसे कि एक बार में बहुत सारे मेन बैठे, उन्होंने बहुत ब्रांडेड अल्कोहल की Brand को परचेस किया है ताकि वो एक यंग लेडी को अट्रैक्ट कर सके या फिर उसका अटेंशन ले सके। तो इस तरीके से ही होती है। डिओड्रेंट के एड्स में इनका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है ताकि वो मैसेज को कन्वे करते हैं कि कैसे उनको लोगों को अट्रैक्ट करना। परफ्यूम, लोशंस, कॉलिन्स, तो ये एडवर्टीजमेंट्स मेनली होते हैं ताकि मैन वुमेन दोनों को एक दूसरे के लिए अट्रैक्ट होते दिखाते हैं ताकि वो प्रोडक्ट को सेल कर सके। नेक्स्ट आता है Adventure अपील, कि कुछ advertisement में अपील की जाती है Adventure या फिर एक्साइटमेंट को बताया जाता है लोगों के, जिसका कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है लोगों के अंदर उत्साह को पैदा करना, एक्साइटमेंट को पैदा करना। तो फॉर एग्जांपल एनर्जी ड्रिंक, जो कि मेनली इसीलिए यूज़ की जाती है कि आप इसको ड्रिंक करेंगे तो आपके अंदर एनर्जी आएगी या फिर आप जीत सकते हैं, तो उस तरीके से ये प्रोडक्ट की अपील होती है। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Bandwagon appeal. ये अपील की जाती है कि लोग फील करें कि वो किसी प्रोडक्ट को क्यों बाय कर रहे हैं, इसका क्या ऑब्जेक्टिव है, कस्टमर क्यों ज्वाइन कर रहा है, वो इसको क्यों स्टार्ट करते हैं यूज़ करना है। तो डायरेक्टली जैसे कि केबल सर्विसेज हो सकती है, अगर इसमें ऐसा होता है कि अगर एक ने यूज़ किया तो दूसरे सभी लोग उस चीज़ का यूज़ करने लग जाते हैं, मतलब कि जो भेड़ चाल वाला सिस्टम होता है कि एक ने ऐसा किया, दो ने ऐसा किया, तो सभी लोग वैसा करते हैं, अपील होती है ये। नेक्स्ट नेक्स्ट होता है Fear अपील, जो कि की जाती है कि क्या आपको Fear है, आपको आपको क्या पर्टिकुलर एक्शन लेने होंगे उस Fear को हटाने के लिए। तो advertisement लाइक बताते कि आपको इस चीज़ का Fear है तो आपको ये तो वो प्रोडक्ट आपको मोटिवेट करते कि आपको ये चेंजेस करने होंगे। फॉर एग्जांपल की टूथपेस्ट, तो वो आपको बताता है कि आपके टीथ क्लीन होने चाहिए। एंटी डेंड्रफ शैम्पू, कि आपको डेंड्रफ नहीं चाहिए तो आप एंटी डेंड्रफ शैम्पू का यूज़ करें लाइक हेड एंड शोल्डर। तो Fear अपील में आपको बताया जाता है बेड हाइजीन के बारे में, तो उससे आप बाहर आ सके, मतलब तो आप Fear आपके अंदर क्रिएट किया जाता है ताकि आप उन चीज़ों का यूज़ करें। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है ह्यूमर अपील। कुछ advertisement में अपील की जाती है लोगों के साथ ह्यूमर, कि वो हंसें, वो देखें कि उनके लिए क्या चीज़ें अच्छी है, लोगों की हेल्प करने के बारे में प्रोडक्ट हो, आइडियाज़ हो, तो उससे रिलेटेड advertising की स्ट्रेटजीज़ की जाती है ताकि उनके अंदर पॉजिटिविटी को एसोसिएट कर सकें। तो ये एडवर्टीजमेंट्स होते हैं लाइक इंश्योरेंस, तो उनको इंश्योरेंस के बेनिफिट बताए जाते हैं कि क्या क्या बेनिफिट है अगर आप उसका यूज़ करते हैं। मैं लाइक सेल फ़ोन, तो Humorous के बारे में बताया जाता है कि किन चीज़ों से आप खुश हो सकते हैं, आप कैसे हेल्प कर सकते हैं, तो वो अपील होती है। नेक्स्ट होता है Rational अपील, जहाँ पे कि advertising की स्ट्रेटजी को लोगों के लिए यूज़ किया जाता है कि आप कैसे प्रैक्टिकली फंक्शनलिटी किसी भी प्रोडक्ट को लॉजिकली यूज़ करते हैं, उसकी अपील। इसका फोकस होता है कि प्रोडक्ट के फीचर्स के बारे में, प्रोडक्ट की कॉस्ट, उस, उसके साथ क्या बेनिफिट्स है उसके बारे में बताया जाता है। फॉर एग्जांपल कार, तो कार आपको बताती है उसमें कितनी गैस की इफिशियंसी है, प्राइस, माइलेज, तो उसको दूसरी कारों से या दूसरी चीज़ों से कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं और ये आपको कितनी कम कॉस्ट में पड़ेगी, तो वो सारी चीज़ें Rational अपील में की जाती है, जो कि बिजनेस टू बिजनेस advertisement में मेनली यूज़ होते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Less than perfect appeal कि ये नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि आपको आ, सोचने पे मजबूर करते हैं इस अपील में कि आप परफेक्ट से कैसे कम है, और अगर आपको परफेक्ट बनना है या लेवल ऑफ परफेक्शन पे जाना है तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो Less than perfect appeal में ये अपील की जाती है ताकि आप जो भी चीज़ें कमी रह गई है आपको परफेक्ट बनने के लिए, आप उस चीज़ का यूज़ करके परफेक्ट बन सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है Gender अपील। इसमें यूज़ किया जाता है ताकि आप क्रिएट कर सके आइडियल मेन और वुमेन को कि आप कैसे टारगेट ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं कि वो क्लॉथ्स को ले, ब्यूटी प्रोडक्ट्स को ले, लाइक मेकअप हो सकते हैं, तो आप ये Gender के अकॉर्डिंग टारगेट करते हो। तो Gender अपील यूज़ की जाती है अपेयरेंस इंडस्ट्री में मेनली। नेक्स्ट आते कि like watches, bike, luxury goods male और फीमेल के बीच में डिफरेंस को दिखाते हैं और उनके लिए पर्टिकुलर प्रोडक्ट की अपील कर। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है music appeal. Music appeal use की जाती है ताकि आप Music के टेस्ट को, साउंड को पर्सन फील करें, उसको समझे। तो इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है कि लोगों को इनकरेज करवाएं कि वो किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में सुन के फील कर सके, Emotional हो सके। इसमें ट्यून, सॉन्ग, साउंड हो सकते हैं। लाइक माइक्रोसॉफ्ट यूज़ करते हैं कि ओपनिंग पीस Music जो कि रिलेटेड है माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट से। नेक्स्ट आता है विंडो एक्सपी जो कि फेमस है, जब भी उसको टर्न ऑन करते हैं। और नेक्स्ट आता है माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट को उनके टोन से समझ सकते हैं। लाइक हमको पता है कि टेन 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 ब्रिटेनिया का वो इस तरीके से ट्यून को यूज़ करते हैं, तो Music अपील से हम उन प्रोडक्ट को जान सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Emotional अपील। इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है कि लोगों के साथ वो फील करे कि कैसे वो इमोशनली अटैच हो रहे हैं या फिर पर्टिकुलर प्रोडक्ट को वो कैसे पॉजिटिव और नेगेटिव इमोशनली देखते हैं, तो उनको इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। तो कस्टमर फील करे एंगर को, बाइटर को, सेड को, हैप्पी को, प्राउड को, नॉस्टैल्जिक, तो ये डिफरेंट फीलिंग्स के अकॉर्डिंग उनको इनकरेज कर सकते हैं। तो बहुत सारे एडवर्टाइजर्स होते हैं जो कि स्टार्ट करते हैं कि कैसे Emotional अपील को यूज़ करना है, लाइक चॉकलेट एड्स में, तो कस्टमर्स को इमोशनली अटैच किया जाता है उन प्रोडक्ट के साथ में। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Plain अपील। ये स्ट्रेटेजी यूज़ की जाती है ताकि लोगों को बताया जाए कि जो भी वो प्रोडक्ट यूज़ करें या कोई पर्टिकुलर सेलिब्रिटी को यूज़ करते हुए दिखाया जाता है एड में कि वो उनके रेगुलर लाइफ का है, ये कोई स्पेसिफिक प्रोडक्ट नहीं है, या आप इसको ऑर्डिनरी लाइफ में, नॉर्मल लाइफ में, रूटीन में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है Social अपील। Social अपील बताते हैं कि किन स्ट्रेटजीज़ को हम टारगेट कर रहे हैं कि वो सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस को लोगों की बताए कि क्या नीड है। अगर आप उस पर्टिकुलर चीज़ को यूज़ करते हो तो आपकी सोसाइटी में रिस्पेक्ट बढ़ेगी, रिकॉग्निशन बढ़ेगी और आपको लोग एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको बताया जाता है कि आप हाई सोसाइटी के ग्रुप में तो आप, तो आपको हाई प्राइस वाली चीज़ों का यूज़ करना होगा।
नेक्स्ट तो Snob अपील, यह स्ट्रेटेजी टारगेट करती है लोगों को कि वो फील करे एक्सपीरियंस को, लग्जरीनेस को, कि इनका प्राइमरी गोल होता है कि अगर लोग उस प्रोडक्ट को परचेस करेंगे तो वो गुड फील करेंगे, जो कि हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ लग्जरीनेस होती है। लाइक इंटरनेशनल एयरलाइंस जो कि मेनली टारगेट करती है कस्टमर्स को इस टाइप के अपील के लिए या बिजनेस क्लास के लोगों के लिए। नेक्स्ट है Scarcity अपील। ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजी की अपील है कि कस्टमर्स को जल्दी से वो रिस्पॉन्स करें, कुछ भी चीज़ें जो आउट ऑफ स्टॉक होने वाली है वो टेक एक्शन लें, इमीडिएटली परचेस करें। इसका ऑब्जेक्टिव होता है ताकि वो जो भी स्पेशल ऑफर या डिस्काउंट टू डेज़, थ्री डेज़ या फाइव डेज़ के लिए चल रहे हैं उसका एडवांटेज ले सके। तो ये लिमिटेड टाइम के लिए होती है और ताकि लोग जल्दी से एक्शन ले सकें, इसलिए इस अपील का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट, तो types of advertising appeal के इस वीडियो में आपने देखा डिफरेंट टाइप की अपील्स, Brand अपील की पर्टिकुलर Brand के लिए, सेक्स अपील जो कि मेल फीमेल के लिए मेनली बताई जाती है। नेक्स्ट है Adventure जो कि आपको एंथुसियास्टिक बताने के लिए। फिर नेक्स्ट आती है Bandwagon की, जो एक ने फॉलो किया वही सभी लोग फॉलो करते हैं, या दो तीन लोगों ने फॉलो किया तो सारे लोग करते हैं। Fear अपील के आपके अंदर Fear को क्रिएट किया जाता है कि आप पर्टिकुलर चीज़ को यूज़ करें। नेक्स्ट आता है ह्यूमर अपील की, ह्यूमन उस पर्टिकुलर चीज़ का यूज़ करेगा तो वो हैप्पी होगा, उनकी हेल्प करने के लिए इन प्रोडक्ट को बनाया जाता है। नेक्स्ट आता है Rational कि आप पर्टिकुलरली किसी भी प्रोडक्ट के बेनिफिट्स को देखें, लॉजिकली सोचो, फिर उसको परचेस करें। नेक्स्ट है Less than perfect appeal, क्या आप परफेक्ट से कितना कम है तो आपको यूज़ करके परफेक्ट लेवल तक जाना है। नेक्स्ट आता है Gender अपील की मेल फीमेल के लिए डिफरेंट जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग अपील की जाती है। नेक्स्ट है Music अपील की, Music की पर्टिकुलर टोन के अकॉर्डिंग, साउंड के अकॉर्डिंग आपसे अपील की जाती है। फिर आता है Emotional अपील की, आप इमोशंस को समझे लोगों के अपील जो कि आपको पर्टिकुलर प्रोडक्ट मतलब रेगुलर है या फिर नॉर्मल ऑर्डिनरी लाइफ में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। Social अपील के आप उसका यूज़ करके सोसाइटी में रिस्पेक्ट ला सकते हैं या फिर सोसाइटी के साथ चल सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है Snob अपील और फिर Scarcity अपील कि कुछ लिमिटेड टाइम के लिए है तो आप उन चीज़ों का एडवांटेज ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.